सर, डायबिटीज़ को लेकर आप ऐसे एक्सपर्ट हैं जो डाइट से डायबिटीज़ को कंट्रोल करने का दावा करते हैं। आखिर डायबिटीज़ और डाइट का कनेक्शन क्या है, सबसे पहले हमें ये समझाइए।
डायबिटीज़ का ज़्यादातर तो डाइट से कनेक्शन है, दूसरा आपके स्ट्रेस से कनेक्शन है। मान लो आप एक मूवी देखते हैं बहुत डरावनी, उसके बाद ब्लड शुगर चेक करेंगे तो तब भी हाई मिलेगा। तो सिर्फ खाने से ही नहीं बट खाने से भी कनेक्शन है, राइट। और खाने से कनेक्शन है दैट इज़ अबाउट सेवेंटी परसेंट, आपकी लाइफस्टाइल बाकी है लगभग थर्टी परसेंट, ऐसे मान के चल सकते हैं इसको। तो डाइट को हम ठीक कर लें, आपके डाइट में सत्तर प्रतिशत डाइट वो रखें जो कि कच्चा है, फ्रूट्स एंड रॉ वेजिटेबल, तो इतने से ही आप देखेंगे आपका ब्लड शुगर नॉर्मल होने लगेगा।
सर, अब हमारे दर्शकों को आप डायबिटीज़ को लेकर वो इलाज बताइए जिसके लिए आप मशहूर हैं, यानी डायबिटीज़ से मुक्ति पाने के लिए रोगी को क्या डाइट लेनी चाहिए।
हमारे पास जब पेशेंट आते हैं तो हम तीन ही स्टेप बताते हैं, जिसे हम DIP diet बोलते हैं। पहला स्टेप ये है कि बारह बजे तक सिर्फ फलों पे रहिए, तीन से चार तरह के फल खाइए।
जी।
याद रखिए जो जो ब्लड शुगर के पेशेंट है मैं उनको बोलता हूँ मीठे फल ज़रूर खाइए, आम, चीकू, अंगूर, पेट भर के खाइए। कम से कम इतना खाइए कि जैसे बॉडी वेट के हिसाब से, मेरा बॉडी वेट सत्तर के जी इंटू टेन सेवन हंड्रेड, सात सौ ग्राम तो मुझे खाना ही है बारह बजे तक, लेकिन कुछ और नहीं खाना है, पराठे, रोटी, चाय, ब्रेड, कुछ नहीं। बारह बजे तक फल फल फल। स्टेप टू, लंच और डिनर के लिए जब भी आप बैठें दो प्लेट लेके बैठें, plate one and plate two. Plate two में वो सब खाना जो आज तक खाते आए हैं, चावल, दाल, रोटी, सब्जी। उससे पहले सलाद खाना है प्लेट वन में, तीन से चार तरह की सब्जियां, कच्ची सब्जियां, टमाटर, खीरा, मूली, गाजर, कितना आपके बॉडी वेट के अनुसार, बॉडी वेट इंटू फाइव, मेरा बॉडी वेट सत्तर into five that become three fifty grams. जब मैंने इतना सलाद खा लिया प्लेट वन में, अब I am allowed to eat anything else. ये लंच में भी करना है, डिनर में भी करना है। एक आखिरी बात, दो चीज़ों को कभी मत लें, anything which comes out of factory, refined food, packed food, anything which comes out of animal, जैसे डेयरी प्रोडक्ट, मीट, मछली, अंडा। जो मैंने तीन स्टेप बताए, उसके अलावा अगर पंद्रह बीस मिनट धूप में बैठ पाएँ थोड़ा बहुत, और सनसेट के बाद try to not eat much food, जितना मैंने अभी बताया पिछले एक मिनट में, if you can do it by second third day आपकी मजबूरी हो जाएगी कि आपकी इंसुलिन को फिफ्टी परसेंट ड्रॉप करना पड़ेगा, दवाइयों को टेपर डाउन करना पड़ेगा, मजबूरी हो जाएगी, नहीं तो ब्लड शुगर इतना नीचे चला जाएगा कि वो आपके लिए खतरनाक हो जाएगा।
सर, डायबिटीज़ एक ऐसी समस्या है जिसे कभी ख़त्म नहीं किया जा सकता, इसे केवल कंट्रोल किया जा सकता है। मैं जानना चाहती हूँ कि एक स्वस्थ व्यक्ति का शुगर लेवल क्या होना चाहिए और वो खुद को कैसे मेंटेन करके चले कि लाइफ में उसे कभी डायबिटीज़ हो ही ना।
देखिए, ये एक सवाल पूछना कुछ ऐसा होगा कि मान लो एक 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 की, कीचड़ में लथपथ आदमी आता है और बोले कि मैं क्लीन कैसे हूँ, तो मैं बोलूँगा नहा लो आप, लेकिन बोले क्लीन अगर हमेशा रहना है तो क्या वो, तो तब आपको रोज़ नहाना पड़ेगा।
जी। हम्म।
तो जो मैंने आपको लाइफस्टाइल चेंज बताया, DIP diet बताया, इस पर आपको रहना पड़ेगा तो आप ठीक होंगे।
जी। जी।
डायबिटीज़ क्योर हो सकता है, क्योर होता है, बट अगर हम लाइफस्टाइल को बदल देंगे, दोबारा ख़राब कर लेंगे तो दोबारा ये प्रॉब्लम आ जाएगा। और वो दवाइयों से कभी कंट्रोल नहीं होता, क्योंकि दवाइयों से आपका फर्दर डैमेज होता है बॉडी और आपका ब्लड शुगर अनकंट्रोलेबल होता है।
जी।
एक टाइम आता है जब दवाई असर करना बंद कर देती है, that is the time when आप इंसुलिन पर चले जाते हैं, right.
जी।
So diabetes is lifestyle disorder, it can be controlled and cured only through lifestyle.